नमस्ते, हेलो एवरीबॉडी। आज जो मैं विषय लेकर के आया हूं, एक हम लोगों ने वीडियो बनाया था आरूढ़ लगन के ऊपर, वो आप लोगों को देखना होगा। आरूढ़ लगन बेसिकली वो लगन है जो आपकी पब्लिक इमेज जो है, आपकी मिरर इमेज जो है, आपकी आपके बारे में दूसरे लोग क्या सोचते हैं, आप दुनिया के सामने आपकी जो पोजीशन है वो किस प्रकार की है, उसके लिए देखा जाता है। आरूढ़ लगन से बहुत सारे राजयोग भी बनते हैं जिसके बारे में वर्णन भी किया गया है। तो आज का जो मेरा विषय रहेगा वो रहेगा कि आप दुनिया की नजर के अंदर आपका जो वेल्थ है, आपका वो जो धन की स्थितियां है वो किस प्रकार से, पूरा आरूढ़ लगन किस प्रकार से निकालते हैं, वो मैं आज यहाँ पर विषय नहीं लेने वाला क्योंकि वीडियो बहुत छोटा होगा। किस प्रकार से आरूढ़ लगन निकालते हैं, हर भाव का क्या अर्थ है, उसके लिए एक ऑलरेडी वीडियो है, वो आप लोगों को देखना पड़ेगा। उसका लिंक हम लोग नीचे हम लोग डाल देंगे। यहां पर हम लोग क्या करेंगे, बहुत सिंपल से स्टेप्स हम लोग लेंगे कि जो भी आप लोगों का आरूढ़ लगन है, तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो ये होती है कि आरूढ़ लगन का लगन स्थान जो है वो आपकी पर्सनैलिटी को शो करता है कि पब्लिक के अंदर आपकी कैसी इमेज है और जिस प्रकार के प्लैनेट्स वहां पर बैठे हुए हैं। मान लीजिए कि वहां पर एक्सॉल्टेड प्लैनेट्स बैठे हुए हैं, इसका अर्थ है कि वो जो पब्लिक इमेज है आपकी वो किस प्रकार की होगी। एक्सॉल्टेड प्लैनेट्स हैं तो इसका मतलब वो अच्छी है। अगर मान लीजिए कि वहां पर बेनिफिक प्लैनेट्स है, इसका मतलब वो आपकी जो इमेज है वो बहुत अच्छी रही। गुरु की है, गुरु की अगर मान लीजिए कि आपके आरूढ़ लगन में बैठे हुए हैं, अपनी उच्च राशि के अंदर बैठे हुए हैं, तो इसका मतलब ये है कि व्यक्ति विशेष जो दुनिया के सामने आपकी जो जो पहचान है वो एक अच्छे व्यक्ति के या सच्चरित्र जो है आपका वो एक दुनिया के सामने नजर आएगी। हम लोग यहाँ करें क्या करेंगे कि मेरा विषय जो है आज का वो है आपका वेल्थ का। दो चीजें यहाँ बताई गई। पहली चीजें बोली गई है कि आप अपना आरूढ़ लगन निकालिए और आरूढ़ लगन से आपका जो ग्यारहवां भाव है, इलेवेंथ हाउस है, वो आपका हाउस ऑफ गेन है, आपके लाभ है, किस प्रकार के आपके लाभ आएंगे। और एक वहां पर पॉइंट और आता है कि आपका दूसरा भाव, सेकंड हाउस। तो जब मैं इलेवेंथ हाउस की बात करता हूं तो इलेवेंथ हाउस के अंदर ऑब्वियसली जितने ज्यादा अधिक ग्रहों की दृष्टियां होंगी तो वो आपके लिए बहुत अच्छी चीज है कि उतने ज्यादा मार्ग जो है लोगों के लोगों के सामने ये रहेगा कि आपकी जो धन के अर्जन है वो बहुत से मार्ग से आ रहा है। बेनिफिक प्लेनेट से इसका मतलब शुभ कर्म से आ रहा है, नेगेटिव प्लेनेट से इसका मतलब कि अशुभ कर्मों से आ रहा है, या जो भी प्लेनेट है, मान लीजिए कि मंगल है तो आपका धन का अर्जन रहेगा, आपका टेक्निकल साइड से रहेगा। या मान लीजिए कि आपका बेनिफिक प्लेनेट है मरकरी है तो इसका मतलब कोई बौद्धिक कार्य जो है वहां से आपका धन का अर्जन रहेगा। इस प्रकार की इमेजेस व्यक्ति की रहेगी।
हम क्या करेंगे यहाँ पर, सबसे पहला स्टेप मेरा ये रहेगा कि हम लोग जाएँगे कुंडली में, और कुंडली में जाने के बाद में हम लोग आरूढ़ लगन, आरूढ़ लगन जो है हम लोगों का आरूढ़ पदा, वो हम लोग निकालेंगे लगन का, और उसको लगन बनाने के बाद में इलेवेंथ हाउस को देखेंगे किस प्रकार की स्थिति है, और एक मैं सेकंड हाउस को देखूंगा। मैं यहाँ पर जो मेरा वीडियो रहेगा मुख्यतः मैं इलेवेंथ हाउस को नहीं लेकर के मेरा मुख्य जो विषय रहेगा यहाँ पर सेकंड हाउस रहेगा। कारण क्या है कि सेकंड हाउस बेसिकली आपके बैंक बैलेंसेस का है, आपकी फैमिली का है, और सेकंड हाउस जो है आपके लगन स्थान से दूसरा भाव है, तो वो आपके व्यक्तित्व की जो व्याख्या है, किस प्रकार का आपका व्यक्तित्व है, आपकी पर्सनैलिटी है दुनिया के सामने, वो एक अच्छी है या बुरी है, वो भी आपका सेकंड हाउस शो करता है। तो second house is very important regarding wealth and your personality, आप किस प्रकार की पर्सनैलिटी रहेंगे। तो सबसे पहली चीज ये होगी कि हम लोग जाकर के देखेंगे सेकंड हाउस आरूढ़ लगन से। अब आरूढ़ लगन से सेकंड हाउस में देखने के बाद में मुझे वहां पर तीन चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा। पहली चीज ये है कि आरूढ़ लगन से दूसरे भाव में यदि मान लीजिए कोई एक्सॉल्टेड प्लेनेट आपका बैठा हुआ है, this is a great thing for you, बहुत अच्छा रहेगा। आरूढ़ लगन के ऊपर हम लोग देखेंगे अर्गला। अर्गला का मैं आप लोगों को बता देता हूं। अर्गला का मतलब होता है कि आ, किसी भी भाव के जो सुख हैं वो आपके लॉक हो जाए। अर्गला बेसिकली जो प्राइमरी अर्गलास जो बताई गई है वो बताई गई है कि आपका सेकंड हाउस, आपका फोर्थ हाउस, आपका इलेवेंथ हाउस, मतलब planets in second house, planets in a fourth house and planets in eleventh house. और सेकेंडरी अर्गला में एक मुख्यतः बताया जाता है that is your fifth house. आरूढ़ lagna पहला स्टेप, आरूढ़ लगन से सेकंड हाउस, वहां पर प्लेनेट, और प्लेनेट यदि कोई नहीं है तो अर्गला कहां से आ रही है वो मुझे देखना है। और वो अर्गला अगर मान लीजिए कि अर्गला का महत्व कब बढ़ जाएगा कि वो अर्गला आपका बेनिफिक प्लेनेट से आए, सिर्फ बेनिफिक प्लेनेट से हो, वो बेनिफिक प्लेनेट जो है वो आपके भाव को भी एस्पेक्ट करता हो या दृष्ट करता हो राशि दृष्टि के थ्रू, प्लस वो प्लेनेट उस भाव का भी स्वामी हो। तो जितनी ज्यादा कंडीशंस वहां पर मिलती हुई चली जाएंगी उस लेवल का आप लोगों का वर्क जो है या जो वेल्थ स्टेटस है दुनिया के सामने नजर आए, एक परसेप्शन जो लोग लेकर के चलेंगे आपके बारे में। इन आर रियलिटी देखिए, इन आर रियल कई बार क्या होता है कि आप बहुत सी डिफरेंट चीजें फेस कर रहे होते हैं, लेकिन आरूढ़ लगन के बाद में अगर ये स्थितियां हैं तो इसका मतलब ये है कि there is something good in your life, कुछ ऐसा है जो अच्छा है आपकी लाइफ में, जिसकी वजह से आपकी जो इमेज है दुनिया के सामने, चाहे वो वेल्थ को लेकर के है, चाहे वो पर्सनालिटी को लेकर के है, वो आपकी इमेज अच्छी है। एग्जाम्पल के तौर पे हम लोग देखते हैं। चलिए एक, एक मिनट का टाइम दीजिएगा मुझे।
जैसे एक चार्ट लेते हैं हम लोग, दिस इज अमिताभ बच्चन का चार्ट। ओके, अब यहाँ पर जैसा मैंने बताया कि आरूढ़ लग्न कैसे निकालेंगे वो मेरा विषय नहीं है। यहाँ पर जे होरा के अंदर हम जाएंगे सीधा और जाकर के देखेंगे जहां पर आपका आरूढ़ लग्न लिखा हुआ है, दैट इज योर आरूढ़ लग्न। मैंने उसको लगन बना लिया। जब मैंने उसको लगन बना लिया आरूढ़ लगन को, तो मैं उसका सेकंड हाउस देखूंगा जाकर। ओके, अब यहां पर देखिए कि आरूढ़ लगन से सेकंड हाउस में कोई भी प्लैनेट्स बैठे हुए नहीं है। फिर उसके बाद मैं जाकर के देखूंगा कि आरूढ़ लगन के ऊपर जो आपका अर्गला आ रही है वो कौन कौन से प्लेनेट से आ रही है। तो आरूढ़ लगन का मैंने आप लोगों को ध्यान है, मैंने बताया था कि आपको सेकंड हाउस देखना है, मतलब मैं सेकंड हाउस का सेकंड हाउस देखूंगा, वहां से फोर्थ हाउस देखूंगा और वहां से फिफ्थ हाउस देखूंगा। तो ये अमिताभ बच्चन जी का चार्ट है। सेकंड हाउस में कोई भी प्लैनेट्स नहीं है, लेकिन इनके दूसरे भाव से सेकंड हाउस में जुपिटर की अर्गला। इसका मतलब यह है कि सेकंड हाउस से सेकंड हाउस में बेनेफिक प्लैनेट यहां पर प्लेस्ड है, जो कि आपकी उच्च अवस्था के अंदर। This is a great thing for that person. Second house से फोर्थ हाउस के अंदर जब मैं जाता हूं तो यहां पर बहुत सारे प्लैनेट्स बैठे हुए हैं। यहां पर शुक्र है, यहां पर बुध है, यहां पर सूर्य है और यहां पर मंगल है। अब जो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंस बात है, वो इंपॉर्टेंट बात यह है कि सेकंड हाउस से अर्गला जो है फोर्थ हाउस की, पंचम भाव से, मतलब वीनस, मरकरी, सूर्य और मंगल जो है, ये अर्गला प्रदान कर रहे हैं आपके आरूढ़ लगन से दूसरे भाव को। प्लस ये जो है आपका दृष्टि भी यहां पर डाल रहे हैं। दृष्टि कैसे? राशि दृष्टि है, जितने भी ड्यूअल साइंस हैं वो एक दूसरे को दृष्ट करते हैं। तो इसका मतलब यह है कि Venus, Mercury, Sun and Mars, ये सारे के सारे प्लेनेट सेकंड हाउस को देख भी रहे हैं, अर्गला भी प्रदान कर रहे हैं। अब तीसरी चीज कि यहां पर जो अर्गला प्रदान कर रहे हैं दैट इज अ मरकरी, और बुध यहां पर एक्सोल्टेड है जो कि आपके जेमिनी साइन के लॉर्ड भी है। तो इसका मतलब यह है कि अमिताभ बच्चन का चार्ट हम सबको पता है कि जो इनका जो मनी का स्टेटस है वो हम लोगों के सामने छुपा हुआ नहीं है कि बहुत अच्छी वेल्थ है, बहुत अच्छा वेल्थ का और वो जो चीजें हैं धन के मामले में, तो this is a great thing for that person. क्यों? क्योंकि यहां पर सेकंड हाउस में कोई प्लेनेट नहीं है, लेकिन केवल शुभ ग्रह ग्रह की जो है अर्गला यहां पर आ रही है सेकंड हाउस से, प्लस अर्गला जहां से आ रही है फोर्थ हाउस से, वो यहां पर दृष्टि भी कर रहे हैं, प्लस वो इसका स्वामी भी बनता है और वो अपनी उच्च राशि से यहां पर देख रहा है।
कमाल की बात आप ये पाएंगे कि जितने भी सेलिब्रिटीज चार्ट, जितने भी है, सबके चार्ट के अंदर आरूढ़ लगन से सेकंड हाउस के अंदर आप बहुत पॉजिटिव स्थितियां ही आपको नजर आए। लाइक अच्छा, इसके कई रूप हो सकते हैं, इसके कई रूप आप लोगों को देखने को प्राप्त हो। जैसे ये डायरेक्टली यहां पर मिल रहा था, कई बार ऐसा हो सकता है कि वहां पर अर्गला नहीं आ रही है, लेकिन केवल और केवल आपके बेनेफिक प्लैनेट्स जो शुक्र, गुरु, बुध या चंद्रमा, केवल बेनेफिक प्लैनेट्स जो है सेकंड हाउस को दृष्ट करते हो, और उनमें यदि वो प्लेनेट इसका स्वामी भी बनता हो और वो दृष्टि भी दे रहा हो, तो भी आपका जो इमेज रहेगा पब्लिक इमेज वेल्थ को लेकर के वो बहुत अच्छा रहने वाला। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे मान लीजिए जवाहरलाल नेहरू जी जो है, इनका चार्ट देखते हैं। यहाँ पर आरूढ़ लगना जो है, ये आरूढ़ लगन बनता है आपका एरीज साइन, मैंने इसको लगन बना लिया। अब यहां पर आप देखिए कि आरूढ़ लगन से सेकंड हाउस के अंदर कोई भी प्लैनेट्स बैठे हुए नहीं है। आई रिपीट, कोई भी प्लेनेट बैठा हुआ नहीं है। अर्गला की बात की जाए तो यहां पर राहु की अर्गला आ रही है सेकंड हाउस से, यहां पर अर्गला आपका आ रहा है आपका फोर्थ हाउस से जो है शनि की अर्गला आ रही है, फिफ्थ हाउस से आपका मंगल की अर्गला आ रही है, लेकिन कोई भी एस्पेक्ट वहां पर नहीं है। लेकिन यहां पर आप देखिए कि शुक्र और बुध जो है, इनका जो दृष्टि है आपका आरूढ़ लगन से सेकंड हाउस के अंदर है, और शुक्र जो है अपनी मूल त्रिकोण राशि में बैठे हुए हैं और शुक्र इस भाव के स्वामी भी बनते हैं। तो ये कई रूप के अंदर आपके सामने आएगा। ऑल और आ, मतलब हम लोगों को केवल ये देखना है जाकर के इस प्रकार से देखना है। हालांकि यहाँ देखिए राहु की यहाँ पर अर्गला नहीं है, वो एक अलग पॉइंट है, लेकिन मेन चीज ये है कि यहाँ पर अगर कोई शुभ ग्रहों की दृष्टि है, केवल केवल शुभ ग्रह की दृष्टि है, this is the good thing for you. अर्गलाएं आ रही है, this is a good thing for you. Positive planet से आ रही है, this is good thing for you, वो आपके लिए ज्यादा बेहतर है। कई रूप है जैसा बताया, जैसे एक बिल गेट्स का चार्ट देख लीजिए आप, ये बिल गेट्स का चार्ट, आरूढ़ लगन जो है आपका कन्या लगन। अब यहां देखिए कि आरूढ़ लगन से सेकंड हाउस के अंदर आपका एक्सॉल्टेड अपनी उच्च राशि के अंदर शनिदेव बैठे हुए हैं, वहां पर शुक्रदेव भी बैठे हुए हैं और वहां पर सूर्य भी बैठे हुए हैं, और एक शुभ ग्रह की अर्गला जो है आपका इलेवेंथ हाउस से आ रही है, that is Jupiter, benefic planet का आपका अर्गला भी आ रही है और वहां पर एस्पेक्ट भी आ रहा है। तो this is a great thing for that person. तो मीन्स जितने ज्यादा उच्च ग्रह होंगे, स्वराशा के ग्रह होंगे और आपके बेनेफिक प्लैनेट्स का एस्पेक्ट होगा, उस प्रकार से व्यक्ति विशेष का जो बोलते हैं कि धारणाएं हैं आपको लेकर के व्यक्ति विशेष की आपकी धन की स्थिति की वैसी बनेगी। एक कॉमन चार्ट और लेते हैं हम लोग, this is a common chart.
यहाँ पर आरूढ़ लगन जो है आपका इलेवेंथ हाउस में। अब इलेवेंथ हाउस को मैंने यहाँ पर लगन बना लिया, आरूढ़ लगन को। अब आप यहाँ पर देखिए कि आरूढ़ लगन से दूसरा भाव धन स्थान है, वहां पर दो शुभ ग्रह यहाँ पर बैठे हुए, वीनस एंड अ मून। अर्गलाएं अगर मैं देखूं तो सेकंड हाउस जो है बुध यहाँ पर अर्गला, अर्गला जो है वो प्रदान कर रहा है। पंचम भाव जो है मंगल, मंगल की यहाँ पर अर्गला है और मंगल का यहाँ पर एस्पेक्ट भी है, दृष्टि भी है, और मंगल इस भाव का स्वामी भी है। इसका अर्थ क्या हुआ कि पब्लिक इमेज के अंदर इस व्यक्ति का कॉमन पर्सन है, लेकिन इनकी जो धन स्थितियां हैं वो सुदृढ़ अवस्था के अंदर और लोगों की नजर के अंदर भी सुदृढ़ अवस्था नजर आती है। गेन्स कहां से आएंगे? इलेवेंथ हाउस देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मंगल की जो दृष्टि है, यहाँ पर मंगल की दृष्टि आपके इलेवेंथ हाउस के ऊपर जा रही है। मंगल टेक्निकल चीजों का कारक ग्रह है, तो इसका अर्थ यह है कि मंगल से रिलेटेड जो भी, अच्छा मंगल की उच्च राशि यहाँ पर आ रही है, तो इसका अर्थ यह है कि मंगल से जो हम लोग देखते हैं कि टेक्निकल्स एंड ऑल चीजें, तो इसका मतलब है कि व्यक्ति का जो धन, धनार्जन या धन का मार्ग जो है वो टेक्निकल हो सकता है, भूमि से रिलेटेड हो सकता है, वहां से व्यक्ति को गेन मिले। लाइक दिस। एक कॉमन चार्ट और देखते हैं हम लोग ना, आप लोगों को बहुत इजी वे के अंदर हर चीज समझ में आएगी उसमें। यहां पर देखिए आरूढ़ लगन जो है हम लोगों का वो आता है पंचम भाव के अंदर, फिफ्थ हाउस के अंदर आरूढ़ लगन आ रहा है। मैंने इसको लगन बनाया। अब यहां पर देखिए कि आरूढ़ लगन से सेकंड हाउस के अंदर आपके केतु की स्थिति, which is not a good thing. पाप ग्रह है। आप अगर मान लीजिए हम लोग कहा जाए तो ये कहा जाता है कि आरूढ़ लगन से भी सेकंड हाउस में यदि केतु बैठा हुआ है तो व्यक्ति के बाल जो है बहुत जल्दी सफेद हो जाते हैं। तो इन रियल इनके साथ में ऐसा ही है जिनका चार्ट ये है। अच्छा, अब यहाँ पर देखिए दृष्टियां बहुत सारी आ रही है। दृष्टियां यहाँ पर आपका चंद्रमा की दृष्टि है, यहाँ पर मंगल की भी दृष्टि है, यहाँ पर गुरु की भी दृष्टि है, लेकिन दृष्टियों में एक भी ग्रह ऐसा नहीं है जो अपनी उच्च राशि को देखता हो, स्वराशि को देखता हो। और केवल यहाँ पर अगर मैं बात करूं अर्गला की, तो केवल यहाँ पर चंद्रमा की जो है वो आपका अर्गला है और चंद्रमा दृष्टि भी करते हैं, लेकिन चंद्रमा इस भाव के स्वामी नहीं। तो इसका अर्थ यह है कि व्यक्ति विशेष की जो पब्लिक इमेज है धन को लेकर के वो बहुत ज्यादा अच्छी नहीं। देखिए मैंने कोशिश की है कि छोटा सा वीडियो बनाया मैंने, इसके अंदर देखिए कई तरीके के असंख्य रोल आ सकते हैं, खाली आपको स्टेप्स याद रखने हैं। एक्सॉल्टेड प्लेनेट होगा बहुत अच्छा होगा, बेनिफिक प्लैनेट्स यदि वहां पर बैठे हुए हैं, this is a great thing for you, बहुत अच्छी चीज है पब्लिक इमेज के लिए। और जैसा मैंने बताया कि देखिए हो सकता है कि आप रियल लाइफ के अंदर क्या फेस करें, that is a different thing, but publicly यदि आपकी इमेज बहुत अच्छी, तो इसका मतलब यह है कि किसी न किसी प्रकार का राजयोग आपके जीवन के अंदर व्याप्त है, वे मैं आप लोगों को पता चलूं। थैंक यू सो मच, धन्यवाद, नमस्कार आप सभी को।
बाय।